नमस्कार दोस्तों, छात्र बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि बिहार दरोगा का जो ये प्रारंभिक परीक्षा 26 दिसंबर को हुआ उसका रिजल्ट कब आएगा। आज मैं आपको पूरे विस्तार से, पूरे लॉजिकल तरीके से यह बताने का प्रयास करूंगा कि बिहार दरोगा का रिजल्ट कब आ सकता है, मुख्य परीक्षा कब हो सकती है और क्या हो सकता है कट ऑफ अगर हम लोग पिछले वर्ष की जो तुलना करें उसके आधार पर। तो 2213 पदों की यह परीक्षा थी जिसमें आपका जो रिजल्ट आना है वो लगभग 20 गुना आना है, 44,260 पदों का रिजल्ट आना है। तो इसके लिए कुछ आंकड़ों को देखते हैं, कुछ चीजों को समझते हैं, तब जाकर आपको चीजें क्लियर होंगी। तो होपफुली ये दिख रहा होगा आपको। यहां देखिए, अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट शिफ्ट में, चूंकि पिछली बार भी फर्स्ट शिफ्ट में परीक्षा हुई थी, तो फर्स्ट शिफ्ट की जो परीक्षा हुई, पिछली बार की बात कर रहा हूं, उसमें लगभग 2,45,968 छात्र अपीयर हुए थे। 10,000 लोग लगभग डिस्क्वालीफाई हो गए, तो 2,35,961 लोग का रिजल्ट प्रोसेस हुआ फर्स्ट शिफ्ट का। सेकंड शिफ्ट की अगर बात करें तो 2,92,909 लोगों को एडमिट कार्ड इश्यू हुआ था, जिसमें 43,000 लोग एब्सेंट रहे। लगभग 2,49,132 लोग सेकंड शिफ्ट में प्रेजेंट रहे हैं। तो उस आधार पर आप देखेंगे तो लगभग 2,35,000 यहां पर और लगभग 2,49,000 यहां पर, तो लगभग 4,80,000, 75-80 हजार लोग इसमें अपीयर हुए हैं। ये जोड़ लीजिएगा आप। उसके बाद देखते हैं तो अगर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर देखिएगा कि लगभग अगर देखिए कैटेगरी वाइज दिख रहा है, जैसे जनरल का मेल में 12,312 लोग हैं और फीमेल में 6,681 हैं। वैसे ही अगर टोटल देखा जाए तो कुल जो पुरुष थे जिनका सिलेक्शन प्रीलिम्स में हुआ था वो 34,048 थे और महिलाएं 15,458 थी। कुल कितना था? कुल 49,506 लोगों का इसमें सिलेक्शन हुआ था। 2446 पदों की ये वैकेंसी परीक्षा थी। अगर आप देखेंगे तो उसके हिसाब से इस बार जो रिजल्ट आना है वो 20 गुना है, 44,260 रिजल्ट आना है, 2213 पदों की परीक्षा है। तो 4-5 हजार लगभग कम ही रिजल्ट हो सकता है कि आए। अगर बात करें पिछले बार के कट ऑफ की, तो पिछले बार चूंकि प्रश्नों की प्रकृति भी ठीक थी, सीट भी ठीक ठाक ही था, तो उसके कारण उसके पिछले बार से 10 नंबर बढ़ गया था। मतलब उसके पिछले बार जब एग्जाम हुआ था 2017 के राउंड में, तो उससे इस बार 10 नंबर बढ़ गया था। 66 क्वेश्चन अगर मेल की बात करें तो, और फीमेल की बात करें तो लगभग 44 क्वेश्चन जिनका सही था वो इसमें सेलेक्ट हुए थे प्रीलिम्स में, अगर जनरल कैटेगरी की बात करें। और उसके पिछले बार लगभग 55 सवाल 56 सवाल में आपका मेरिट बन गया था पुरुष का। तो जब सवालों की प्रकृति आसान हुई, सीट बढ़ी, तो क्या दिखने को मिला, सीटें आई तो आपको देखने को मिलता है कि भाई कट ऑफ जो है वो थोड़ा सा 10 नंबर बढ़ गया। इस बार जो <coughs> ठीक उसी प्रकार का पैटर्न होगा। इस बार भी क्या है, थोड़ी सी प्रश्नों की जटिलता थी, फर्स्ट शिफ्ट में सेकंड शिफ्ट में भी सवालों के लेवल में अंतर था और कुछ सवाल समाजशास्त्र इत्यादि से भी पूछ लिए थे, जिसके कारण हो सकता है कि कट ऑफ 55 से 60 के बीच में चला जाए। हालांकि मैंने ही कहा है कि लगभग 130 सवाल 130 नंबर भी जा सकता है, लेकिन जब मैं पूरा स्टडी करता हूं तो हो सकता है कि कट ऑफ 55 से 60 के बीच में चला जाए। हालांकि जिन बच्चों का 50 क्वेश्चन भी सही हो रहा है, जनरल की बात कर रहा हूं, तो वो बच्चे इसमें तैयारी में लग जाएं। तो 50 से 60 क्वेश्चन वाले लोग इसकी तैयारी में लगे रहें, मतलब 100 से 120 मार्क्स आ रहा है, ऊपर वाले तो लगे ही रहे, वो मेंस परीक्षा की तैयारी में लग सकते हैं। जब मैं इस आधार पर कट ऑफ आपको बता रहा हूं। अब जो मैं बताने वाला हूं कि भाई रिजल्ट कब आएगा, तो देखिए पिछली बार 22/12/2019 को एग्जाम हुआ था, मतलब 22 दिसंबर को। इस बार 26 को हुआ, पिछली बार 22 को हुआ था। तो यहां पर ही आप 26 लिख दीजिए, 4 दिन बाद हुआ था। अब अगर देखिएगा तो पिछली बार का रिजल्ट कब आया, तो पिछली बार का रिजल्ट आया 28/1 को, 28/1 को। तो इसमें भी अगर आप 4 दिन जोड़ देंगे तो लगभग सोचिए आप कि 1-2 फरवरी को रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो मैं यहां पर कह सकता हूं कि जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है, अगर आयोग को देखा जाए तो जनवरी लास्ट वीक में या फिर फरवरी के 1 से 15 तारीख के बीच में यह रिजल्ट आ सकता है। अगर मैं बात करूं कि भाई मुख्य परीक्षा कब हुई, तो देखिए जनवरी 28 तारीख को रिजल्ट आया और आयोग ने कहा कि मुख्य परीक्षा 26 अप्रैल को होगी। मतलब 28 जनवरी को रिजल्ट है तो 28 फरवरी, फिर 28 मार्च और 28 अप्रैल, लगभग 90 दिन में से कुछ मान के चलिए 90 डेज का समय आपको मिला था। तो उसी प्रकार से इस बार भी आपको 90 डेज का ही समय मिलना चाहिए। तो अप्रैल के लास्ट में, जैसे 30 अप्रैल को भी एग्जाम हो सकता है या फिर मई के प्रथम सप्ताह में आपका एग्जाम इस बार हो सकता है, क्योंकि उधर 4 दिन आपका प्रीलिम्स में भी हो सकता है कि रिजल्ट का डेट बढ़ जाए प्रीलिम्स का, और मेंस में भी 3, 4, 5 दिन आपको एक्स्ट्रा मिले, क्योंकि यहां पर 26 को ही आ गया है। तो यहां पर अप्रैल के लास्ट वीक में और मई के प्रथम सप्ताह में ये एग्जाम होना प्रस्तावित है। तो आप सोच सकते हैं कि प्रीलिम्स का रिजल्ट जनवरी लास्ट से लेकर 15 फरवरी मोटा मोटी मान लीजिए तो आपका रिजल्ट आ जाएगा, और मेंस एग्जाम अप्रैल लास्ट से लेकर मई के 15 तारीख तक आपका हो जाएगा। तो ये सब बातें हैं। हालांकि आपको पता है कि इस परीक्षा का चूंकि फाइनल रिजल्ट आ जाने के बाद भी हुआ क्या कि इसमें चूंकि हाईकोर्ट में इसमें छात्रों ने इसमें अर्जी भी दाखिल की है, जिसके लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया है, जिसका आज सुनवाई भी है 4 जनवरी को, ठीक है, उसकी सुनवाई भी है। तो उसमें क्या था कि भाई 75.8 पहले कट ऑफ था, उस समय 268 छात्रों का नाम था, लेकिन जब कट ऑफ कम हुआ तो उन छात्रों का नाम हट गया। ऑब्वियसली आप सोचिए कि अगर किसी का ज्यादा कट ऑफ में नाम है तो कम कट ऑफ अगर कर देते हैं दूसरी सूची में तो भाई उसका नाम रहेगा ना। 75.8 से 75 कर दिए तो 268 छात्रों का नाम ही हट गया। इस कारण से ज्वाइनिंग प्रोसेस में डिले हो रहा है, ट्रेनिंग में डिले हो रहा है। तो यहां पर जो मैंने आपको बताने की कोशिश की कि 26 अप्रैल को एग्जाम होना था, लेकिन उसको बढ़ा करके चूंकि लॉकडाउन का समय था तो 23/8 कर दिया गया, मतलब 23 अगस्त कर दिया गया। लेकिन 23 अगस्त और 26/4 को भी एग्जाम हो नहीं पाया ड्यू टू कोविड लॉकडाउन और बहुत खराब स्थिति थी देश की उस समय, इसलिए 11 अक्टूबर 2020 को ये एग्जाम लिया गया। तो डेट तो 26 अप्रैल का था, लेकिन लिया 11 अक्टूबर को गया। इसके पीछे का रीजन लॉकडाउन था। तो अगर सब कुछ सामान्य चलता है, मैं तब की बात कर रहा हूं, तो आपका रिजल्ट जो है वो जनवरी लास्ट वीक और फरवरी के प्रथम सप्ताह, द्वितीय सप्ताह में, और मेंस का एग्जाम आपका अप्रैल लास्ट वीक या फिर मई के प्रथम या द्वितीय सप्ताह में ये आपका तय रूप से हो जाना चाहिए। अब अगर लॉकडाउन वगैरह लगता है तो ऑब्वियसली पिछले बार की तरह डेट को आगे बढ़ाया जाएगा, लेकिन आयोग इसमें तत्पर था क्योंकि अप्रैल के बाद उसने डेट आप देख सकते हैं कि क्या दिया था, अगस्त का दिया था, तो तत्परता को ये कहीं ना कहीं शो करता है। और इस बार भी एग्जाम जो है माना जाता है कि आंसर कोई लीकेज वगैरह नहीं हुआ। तो ये सब जो जानकारी है ये मैंने आपको दे दी, और आप हमसे भी जुड़ सकते हैं क्योंकि आपको पता है मेंस परीक्षा के लिए एक प्रॉपर रणनीति चाहिए होती है। इसमें एक पेपर तो हिंदी का है जो आपको पास करना है, लेकिन जो दूसरा पेपर है वो काफी इंपॉर्टेंट है, जो जीएस वाला पेपर है, तो उसके लिए आप मेरे से जुड़ सकते हैं। और Unacademy ने भी इसके लिए बैच जो है वो लेकर आया है, तो Unacademy के इस बैच से भी आप जुड़ सकते हैं जो बिहार दरोगा से संबंधित है। इसमें मैं 7 जनवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, लक्ष्य बैच है, जिसमें मैं इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं। हालांकि BPSC के बैचेस भी चल रहे हैं जो एमसीक्यू बैचेज हैं, 6 जनवरी से ही इसमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। मैं उसमें आपको बिहार जीके पढ़ाऊंगा। विजय BPSC 68 के लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं और 67th prelims के लिए टारगेट बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं।
तो ये उम्मीद है कि आप जो है वो इसमें अवश्य से अवश्य जुड़ेंगे। और जो बेनिफिट है अभी जिसमें 22% का आपको ऑफर मिल रहा है, एकदम फ्लैट 22% का डिस्काउंट आपको मिल रहा है, उस बेनिफिट का भी आप फायदा उठाएंगे। ये पहले 3 तारीख तक था, अब 5 तारीख तक कर दिया गया और इसके लिए आप मेरे कोड BS10LIVE का प्रयोग करेंगे। ठीक है, चलिए फिर आपसे उम्मीद करते हैं कि आप जरूर हमसे जुड़ेंगे और उम्मीद करते हैं कि आप तैयारी में अपने जोश और जुनून को कम नहीं करेंगे और आपके अंदर जो वर्दी है, जुनून है वर्दी का और वर्दी पहनने की जो इच्छा है वो आपकी पूरी होगी और इसमें हम आपके सदा साथ रहेंगे। तो thank you, thank you very much.